नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। वित्त वर्ष 2021-22 से वित्त वर्ष 2025-26 की अवधि के लिए राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम चरण एक के कार्यान्वयन के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि सभी कर्मचारी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की पेंशन योजना का विकल्प चुन सकते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटीज पर विनियमों का मसौदा जारी किया। द स्टेट ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर 2022 लीवरेजिंग ऑटोमेशन टू ट्रांसफॉर्म एग्रीफूड सिस्टम रिपोर्ट जारी की गई। और इस अंक में जानेंगे राज्यपाल को हटाने की प्रक्रिया के बारे में और भारत बुनियादी ढांचा परियोजना विकास निधि योजना को अधिसूचित किया गया। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। वित्त वर्ष 2020-21 से वित्त वर्ष 2025-26 की अवधि के लिए राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम चरण एक के कार्यान्वयन के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए। ये दिशा निर्देश नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने जारी किए हैं। इन दिशा निर्देशों को राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम के तहत उप योजनाओं के कार्यान्वयन के लिए जारी किया गया। आपको बता दें कि राष्ट्रीय जैव ऊर्जा कार्यक्रम के चरण एक का खर्च आठ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए है। आपको बता दें कि इस योजना में कई सारी उपयोजनाएं हैं जिनकी हम एक एक करके चर्चा करेंगे। इसमें सबसे पहले है अपशिष्ट से ऊर्जा कार्यक्रम, जिसका उद्देश्य शहरी, औद्योगिक और कृषि अपशिष्टों या फिर अवशेषों से बायोगैस या बायो सीएनजी या विद्युत प्रोड्यूसर गैस या सिन गैस के उत्पादन के लिए अपशिष्ट से ऊर्जा परियोजनाओं की स्थापना का समर्थन करना है। इस परियोजना के विकासकर्ताओं को केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है और साथ ही संयंत्रों की सफल शुरुआत के संबंध में कार्यान्वयन या निरीक्षण एजेंसियों को सेवा शुल्क प्रदान किया जाता है। इस योजना का लाभ ये है कि अपशिष्ट निपटान के सुरक्षित और आधुनिक तकनीक आधारित साधनों को बढ़ावा मिलता है और इससे ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन कम होता है। साथ ही स्वच्छ ऊर्जा का उत्पादन और धातु का पुनर्चक्रण भी होता है। दूसरा है बायोमास कार्यक्रम। इसका उद्देश्य बायोमास ब्रिकेट या पैलेट निर्माण संयंत्रों की स्थापना में सहायता करना है और साथ ही उद्योगों में बायोमास आधारित सह उत्पादन परियोजनाओं को समर्थन देना है। इसके विस्तार के तहत परियोजनाओं के विकासकर्ताओं को केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। उद्योगों में ब्रिकेट या पैलेट निर्माण संयंत्रों और बायोमास सह उत्पादन परियोजनाओं की स्थापना के संबंध में कार्यान्वयन एजेंसी और निरीक्षण एजेंसियों को सेवा शुल्क प्रदान किया जाता है। और इस कार्यक्रम से क्या होता है कि पराली जलाने की घटनाओं में कमी आती है और किसानों को आय का अतिरिक्त स्रोत प्रदान होता है और साथ ही साथ पर्यावरण प्रथाओं को बढ़ावा मिलता है और प्रदूषण कम होता है। आइए बढ़ते हैं अगले कार्यक्रम की तरफ और ये है बायोगैस कार्यक्रम। इसका उद्देश्य उपभोक्ताओं की कम विद्युत जरूरतों के लिए बायोगैस संयंत्रों की स्थापना करना है। इसके तहत व्यक्तिगत उपभोक्ताओं, किसानों, कुक्कुट पालन आदि के लिए दैनिक वन एम थ्री से ढाई सौ एम थ्री बायोगैस उत्पादन वाले लघु और मध्यम बायोगैस संयंत्रों की स्थापना को शामिल किया गया है। और इस योजना का लाभ ये होता है कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी आती है, स्वच्छता को बढ़ावा मिलता है, रोजगार के अवसर पैदा होते हैं और साथ ही बायोगैस संयंत्रों का अपशिष्ट घोल रासायनिक उर्वरकों के पूरक के रूप में उपयोग किया जाता है। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि सभी कर्मचारी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की पेंशन योजना का विकल्प चुन सकते हैं। उच्चतम न्यायालय ने वर्ष 2014 की कर्मचारी पेंशन योजना की वैधता को बरकरार रखा है। इसके साथ ही शीर्ष न्यायालय ने केरल उच्च न्यायालय के उस फैसले को भी निरस्त कर दिया है, जिसमें योजना को रद्द कर दिया गया था। वर्ष 2014 में ईपीएस में किए गए संशोधनों के तहत पेंशन योग्य वेतन की अधिकतम सीमा पंद्रह हजार रूपए प्रति माह निर्धारित की गई थी, जो कि पहले पैंसठ सौ रूपए प्रति माह थी। कर्मचारियों को उनकी पेंशन योग्य वेतन सीमा को पंद्रह हजार रूपए से अधिक बढ़ाने की भी अनुमति दी गई थी। हालांकि ये लाभ उन कर्मचारियों को उपलब्ध कराया गया था जिन्होंने 1 सितंबर 2014 तक इस विकल्प का चुनाव कर लिया था और साथ ही अपने वेतन का एक दशमलव एक छह प्रतिशत का अतिरिक्त अंशदान दिया था। इस निर्णय के मुख्य निष्कर्षों में ये भी कहा गया कि न्यायालय ने वर्ष 2014 में किए गए संशोधनों में से कट ऑफ तिथि को रद्द कर दिया है। न्यायालय ने उन कर्मचारियों को चार महीने का समय दिया है जिन्होंने अब तक पेंशन योजना में शामिल होने के विकल्प का चुनाव नहीं किया था, लेकिन इसमें शामिल होने की इच्छा रखते हैं। न्यायालय ने उस शर्त को भी अमान्य घोषित किया है जिसमें कर्मचारियों के पंद्रह हजार रूपए से अधिक के वेतन पर एक दशमलव एक छह प्रतिशत के अतिरिक्त अंशदान का प्रावधान था। न्यायालय ने कहा कि जो कर्मचारी 1 सितंबर 2014 से पहले बिना पेंशन विकल्प के चुनाव के सेवानिवृत्त हुए हैं, वे इस योजना का लाभ पाने के हकदार नहीं होंगे। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की बात करें तो ये विश्व के सबसे बड़े सामाजिक सुरक्षा संगठनों में से एक है। EPFO एक सेवानिवृत्ति निधि निकाय है। ये भारत में सभी वेतनभोगी कर्मचारियों को अनिवार्य आधार पर सार्वभौमिक सामाजिक सुरक्षा कवरेज प्रदान करता है। ये तीन योजनाओं का संचालन करता है। पहली है कर्मचारी भविष्य निधि योजना उन्नीस सौ बावन, दूसरी है पेंशन योजना उन्नीस सौ पिचानवे और तीसरी है बीमा योजना उन्नीस सौ छिहत्तर। ये केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय के तहत सांविधिक निकाय है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटीज पर विनियमों का मसौदा जारी किया। UGC डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटीज संस्थान विनियम 2022 को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप संशोधित किया गया है। ये विनियम वर्ष 2019 के दिशा निर्देशों की जगह लेंगे। इन विनियमों को अकादमिक उत्कृष्टता के संस्थानों को डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटीज घोषित करने की प्रक्रिया को विनियमित करने और उच्चतर शिक्षा की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए अधिसूचित किया गया है। विनियम के मसौदे में उस शर्त को हटाने का प्रस्ताव किया गया है जिसमें किसी संस्थान को डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटी दर्जा प्राप्त करने के लिए आवेदन करने के लिए कम से कम पिछले 20 वर्षों से अस्तित्व में होना चाहिए। वर्तमान में अपने देश में लगभग 170 डीम्ड संस्थान हैं। डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटीज का दर्जा प्राप्त संस्थान को एक विश्वविद्यालय के समान अकादमिक दर्जा और विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं। डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटी संस्थान के रूप में घोषित किए जाने के लिए एक संस्थान के लिए जो पात्रता मानदंड होंगे उसके तहत बहुविषयक संस्थान जिसमें कि स्नातक, स्नातकोत्तर और शोध पाठ्यक्रम वाले न्यूनतम पाँच विभाग होने चाहिए या फिर एक ही शहर या कस्बे में स्थित पाँच शैक्षिक प्रोग्राम्स का संचालन करने वाले संस्थानों का समूह होना चाहिए। संस्थान को अपने दो तिहाई पात्र प्रोग्राम्स के लिए लगातार तीन वर्षों तक राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद से तीन दशमलव एक सी जी पी ए की प्रत्यायन यानी एक्रीडिएशन प्राप्त होनी चाहिए। सी जी पी ए यानी कम्युलेटिव ग्रेड पॉइंट एवरेज। आपको बता दें कि वर्तमान में संचालित व्यावसायिक पाठ्यक्रमों को प्रासंगिक सांविधिक संस्थाओं से अनुमोदन प्राप्त होना चाहिए। अब आपको बताते हैं कि किसी भी संस्थान के डीम्ड-टू-बी यूनिवर्सिटीज का दर्जा प्राप्त करने के पीछे क्या उद्देश्य होते हैं। दरअसल इससे डोमेन विशिष्ट विशेषज्ञता के अलावा अंतर्विषयक या बहुविषयक, ट्रांस विषयक शिक्षण और अनुसंधान में संलग्न होना शामिल है। इसके अलावा राष्ट्रीय और विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त उच्च गुणवत्ता वाले शिक्षण एवं अनुसंधान की सुविधा प्रदान करना, साथ ही प्रत्येक छात्र के समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए उसकी विशेष क्षमताओं को पहचानना और बढ़ावा देना, ये लक्ष्य शिक्षकों एवं अभिभावकों को संवेदनशील बनाकर प्राप्त किया जाता है। विज्ञान, इंजीनियरिंग, प्रौद्योगिकी आदि में बहुविषयक और समग्र शिक्षा प्रदान करना। इसके अलावा स्टार्टअप इंक्यूबेशन केंद्र, प्रौद्योगिकी विकास केंद्र आदि स्थापित करके अनुसंधान और नवाचार को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। द स्टेट ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर 2022 लीवरेजिंग ऑटोमेशन टू ट्रांसफॉर्म एग्रीफूड सिस्टम रिपोर्ट जारी की गई। ये रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन ने जारी की है। ये रिपोर्ट इस तथ्य का विश्लेषण करती है कि हमारी कृषि खाद्य प्रणालियों में स्वचालन किस तरह से सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में योगदान दे सकता है। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि कृषि में ऑटोमेशन के काफी लाभ होंगे, क्योंकि इससे कृषि में श्रम की उत्पादकता बढ़ेगी और लाभ बढ़ेगा। इसके अलावा ये कृषि श्रमिकों के लिए कार्यदशा और आय में भी सुधार करता है। ये ग्रामीण क्षेत्रों में उद्यमिता के नए अवसर पैदा करता है और ये खाद्य के नुकसान को कम करता है तथा उत्पाद की गुणवत्ता और संरक्षण में सुधार करता है। अगर देखा जाए तो पहले से ही काफी असमानताएं विद्यमान हैं और ऐसे में ऑटोमेशन की दिशा में देखा जाए तो और भी कई चुनौतियां हैं। अब जिन इलाकों में ऑटोमेशन पहुंच जाएगा वहां के किसान तो समृद्ध हो जाएंगे, जैसा कि हरित क्रांति के साथ हुआ कि हरित क्रांति का लाभ कुछ विशेष क्षेत्रों को ही मिल पाया और बाकी ये देश के अन्य हिस्सों को उतना लाभान्वित नहीं कर पाया। अब इससे छोटे स्तर के उत्पादक और हाशिए पर रहने वाले समूह प्रभावित होते हैं। इसके अलावा बड़ी मोटर चालित मशीनरी जैसे कि प्रौद्योगिकियां मोनोकल्चर और मृदा अपरदन को बढ़ावा देती हैं और इससे नकारात्मक पर्यावरणीय प्रभाव पैदा होता है। साथ ही ऑटोमेशन उन क्षेत्रों में बेरोजगारी को बढ़ावा दे सकता है जहां ग्रामीण श्रमिकों की संख्या ज्यादा है और मजदूरी कम है। स्वचालन को अपनाने को लेकर देश के भीतर और देश के बीच व्यापक असमानताएं मौजूद हैं। उदाहरण के लिए अधिकांश उप सहारा अफ्रीका में इसे सीमित रूप में अपनाया गया है और इसी को लेकर जो सुझाव दिए गए हैं उसमें श्रमिकों की अधिकता को देखते हुए नीति निर्माताओं को स्वचालन अपनाने के लिए सब्सिडी देने से बचना चाहिए। इसकी बजाय इसे अपनाने के लिए एक अनुकूल माहौल बनाने पर ध्यान देना चाहिए। कम कुशल श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान की जानी चाहिए, क्योंकि नई प्रौद्योगिकी अपनाने के क्रम में इनकी रोजगार हानि का अधिक खतरा होता है। दरअसल कृषि में स्वचालन कृषि कार्यों में मशीनरी और उपकरणों का उपयोग है। इससे कृषि सुधार और निर्णय प्रक्रिया या प्रदर्शन में सुधार होता है। साथ ही कृषि कार्य में कठिन परिश्रम को कम करने या फिर समय प्रबंधन में सहायता भी मिलती है। स्वचालन से कृषि कार्य सटीक रूप से पूरे होते हैं। इसके अलावा कृषि खाद्य प्रणाली में उन अभिकर्ताओं की संपूर्ण श्रृंखला और परस्पर जुड़ी मूल्यवर्धक गतिविधियां शामिल होती हैं, जो खाद्य और गैर खाद्य कृषि उत्पादों के प्राथमिक उत्पादन से जुड़ी हैं। साथ ही सभी खाद्य उत्पादों के भंडारण, एकत्रीकरण, हार्वेस्ट के बाद प्रबंधन, परिवहन, प्रसंस्करण, वितरण, विपणन, निपटान और उपभोग में भी शामिल हैं। और आइए अब आपको बताते हैं राज्यपाल को हटाने की प्रक्रिया। एक क्षेत्रीय दल के नेता के समान विचारधारा वाले सांसदों से तमिलनाडु के राज्यपाल को तत्काल पद से हटाने के लिए माननीय राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन को पढ़ने और उस पर हस्ताक्षर करने का आग्रह किया है। दरअसल राज्यपाल को नियुक्त करने और हटाने की एक प्रक्रिया है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 155 और 156 के तहत राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। यदि पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा होने से पहले राष्ट्रपति राज्यपाल के पद पर बैठे व्यक्ति को हटाना चाहता है तो राज्यपाल को पद छोड़ना पड़ता है। संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि मतभेद होने पर राज्यपाल और राज्य सार्वजनिक रूप से किस तरीके से मतभेद दूर करें। इस संदर्भ में राज्यपाल से संबंधित अलग अलग सिफारिशें और निर्णय दिए गए हैं। बीपी सिंघल बनाम भारत संघ मामले में उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया था कि प्रसाद पर्यंत सिद्धांत पर कोई सीमा या प्रतिबंध नहीं लगाया गया है, लेकिन पद से हटाने की शक्ति का प्रयोग मनमाने, विवेकहीन या अनुचित तरीके से नहीं किया जा सकता है। वहीं 1988 में आए सरकारी आयोग ने कहा कि राज्यपालों को दुर्लभ और अपरिहार्य परिस्थितियों को छोड़कर उनके पाँच सालों के कार्यकाल को पूरा करने से पहले बर्खास्त नहीं किया जाना चाहिए। विधानसभा में ही राज्यपाल को हटाने की प्रक्रिया का प्रावधान किया जाना चाहिए। और इसके अलावा पुंछी आयोग ने वाक्यांश राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत को संविधान से हटा दिया जाना चाहिए, ऐसी सिफारिश की थी। और ये भी सिफारिश की थी कि राज्यपाल को केवल राज्य विधानमंडल के एक संकल्प द्वारा ही हटाया जाना चाहिए। भारत बुनियादी ढांचा परिवहन विकास निधि योजना को अधिसूचित किया गया है। वित्त मंत्रालय के आर्थिक कार्य विभाग ने आईआईपीडीएफ योजना या सार्वजनिक निजी भागीदारी परियोजनाओं के परियोजना विकास व्यय के लिए वित्तीय सहायता योजना को अधिसूचित किया है। ये केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। ये केंद्र और राज्य सरकारों दोनों स्तरों पर परियोजना प्रायोजक प्राधिकरणों को आवश्यक वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। इससे गुणवत्तापूर्ण पीपीपी परियोजनाओं के विकास में मदद मिलेगी। ये देश में आधुनिक बुनियादी ढांचे के विजन को प्राप्त करने के लिए बैंकिंग सुविधाएं हासिल करने योग्य व्यवहार्य पीपीपी परियोजनाओं का एक शेल्फ तैयार करेगी। आईआईपीडीएफ योजना के तहत वित्त पोषण बुनियादी ढांचे में पीपीपीज को वित्तीय सहायता के लिए पहले से ही संचालित योजना के अलावा है। आपको बता दें कि व्यवहार्यता अंतराल वित्त पोषण ऐसी पीपीपी परियोजनाओं का समर्थन करता है जो आर्थिक रूप से उचित हैं, लेकिन व्यावसायिक रूप से व्यवहारिक नहीं हैं। ये अव्यवहार्यता विशाल पूंजी आवश्यकताओं, लंबी योजनावधि और उपयोगकर्ता शुल्क को वाणिज्यिक स्तरों तक बढ़ाने में असमर्थता के कारण होती है। बुनियादी ढांचे में निजी भागीदारी पर विश्व बैंक ने कुछ आंकड़े जारी किए हैं। इन आंकड़ों के मुताबिक भारत पीपीपी परियोजनाओं की संख्या के साथ साथ संबद्ध निवेशों के मामले में भी विकासशील देशों में दूसरे स्थान पर है और इसका लाभ ये होगा कि इससे निजी क्षेत्र के वित्त तक पहुंच प्राप्त होगी। इसमें निजी क्षेत्र के कौशल का उपयोग करने और जोखिम को निजी क्षेत्र में स्थानांतरित करने से दक्षता का लाभ प्राप्त होगा। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति हब योजना। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री ने राष्ट्रीय एससी एसटी हब योजना के अंतर्गत उच्चाधिकार प्राप्त निगरानी समिति की पांचवी बैठक की अध्यक्षता की है। इस योजना का उद्देश्य एससी एसटी उद्यमियों के लिए एक सहायक इकोसिस्टम विकसित करना है। इसके माध्यम से केंद्र सरकार की सार्वजनिक खरीद नीति में निर्धारित केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों द्वारा एससी एसटी उद्यमियों से अनिवार्य चार प्रतिशत खरीद को पूरा किया जाएगा। इस योजना को राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम कार्यान्वित कर रहा है। राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम एमएसएमई मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। इसके तहत अलग अलग घटकों या हस्तक्षेपों की शुरुआत की गई है, जैसे कि प्रौद्योगिकी सक्षमता के लिए विशेष क्रेडिट लिंक पूंजीगत सब्सिडी प्रदान करना, एससी एसटी उद्यमियों की क्षमता का निर्माण करना, विशेष विपणन सहायता योजना आदि। पूंजी अधिग्रहण की मेक टू परियोजना। भारतीय सेना ने पांच मेक टू परियोजनाओं के लिए परियोजना स्वीकृति आदेशों को मंजूरी दी है। मेक टू परियोजनाएं अनिवार्य रूप से उद्योग द्वारा वित्त पोषित परियोजनाएं हैं। इनमें प्रोटोटाइप के विकास के लिए भारतीय विक्रेताओं द्वारा डिजाइन एवं विकसित किए गए अभिनव समाधान शामिल हैं। मेक वन परियोजनाओं में सरकारी वित्त पोषण शामिल है। रक्षा खरीद प्रक्रिया में पूंजी अधिग्रहण की मेक श्रेणी का प्रावधान केंद्र सरकार की मेक इन इंडिया पहल के विजन को साकार करने के लिए एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। Shyama Prasad Mukherjee rurban mission. Mizoram के आइजोल जिले का एबॉक cluster Shyama Prasad Mukherjee rurban mission के तहत पूरा होने वाला पहला क्लस्टर बन गया है। इस रूर्बन मिशन को वर्ष 2016 में लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य आर्थिक, सामाजिक और भौतिक बुनियादी सुविधाओं के द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों का विकास करना है। एक रूर्बन क्लस्टर भौगोलिक दृष्टि से सटे गांवों का एक समूह होता है। इस समूह की आबादी मैदानी और तटीय क्षेत्रों में लगभग पच्चीस हजार से पचास हजार होगी। मरुस्थल, पहाड़ी या जनजातीय क्षेत्रों में ये आबादी पाँच हजार से पंद्रह हजार तक होगी। इस मिशन का लक्ष्य तीन सौ रूर्बन क्लस्टरों का विकास करना है।
दक्षिण एशिया सूखा निगरानी प्रणाली S A D M S को अंतर्राष्ट्रीय जल प्रबंधन संस्थान और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने विकसित किया है। इसका उद्देश्य सूखा प्रबंधन के समक्ष मौजूद और संभावित चुनौतियों का समाधान करना है। साथ ही दक्षिण एशिया के देशों में पहले से सक्रिय सूखा शमन उपायों के लिए एक रूपरेखा भी प्रदान करना है। ये सूखे की स्थिति की निगरानी करता है। ये कृषि और जल संसाधन प्राधिकरण को सूखे की भविष्यवाणी करने, निगरानी करने और प्रबंधन के लिए आवश्यक सभी जानकारी साप्ताहिक आधार पर प्रदान करता है। अब तक भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, अफगानिस्तान और भूटान में इसका परीक्षण किया जा चुका है। बेइदो उपग्रह प्रणाली। बेइदो उपग्रह नेविगेशन प्रणाली चीन की स्वदेशी प्रणाली है। हाल ही में चीन ने इसकी वैश्विक पहुंच का विस्तार करने की योजना की रूपरेखा तैयार की है। बेइदो उपग्रह नेविगेशन प्रणाली अधिकृत उपयोगकर्ताओं को क्षेत्रीय लघु संदेश संचार सेवा प्रदान करने वाली प्रथम नेविगेशन उपग्रह प्रणाली है। बीडीएस संयुक्त राज्य अमेरिका के ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, रूस के ग्लोनास और यूरोपीय संघ के गैलीलियो के समान एक वैश्विक नेविगेशन नेटवर्क है। बीडीएस स्मार्टफोन, वाहन टर्मिनलों और पहनने योग्य उपकरणों जैसे अनुप्रयोगों के माध्यम से दैनिक जीवन में काम आता है। बीडीएस भूतुल्यकालिक भूकक्षा, इंक्लाइंड भूतुल्यकालिक कक्षा और मध्यम भूकक्षा उपग्रहों सहित हाइब्रिड उपग्रहों को कक्षाओं में स्थापित करता है। Doctors without borders, Medecins Sans Frontieres या फिर एमएसएफ। ऐसा ही एक और संस्थान है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, उसके बारे में यूपीएससी में प्रश्न किया गया था, इसलिए इस तरीके के संस्थान प्रीलिम्स के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एमएसएफ ने चेतावनी दी है कि भारत ब्रिटेन मुक्त व्यापार समझौते के प्रारूप में बौद्धिक संपदा अधिकारों के प्रस्ताव जेनरिक दवाओं की वैश्विक आपूर्ति को नुकसान पहुंचा सकते हैं। दरअसल जेनरिक दवाएं ऐसी दवा होती हैं जिसे पहले से ही मौजूद एक ब्रांड नेम वाली दवा के समान बनाया जाता है। हालांकि ब्रांड नेम वाली दवा की तुलना में इसका मूल्य कम होता है। आपको बता दें कि मेडिसिन सन्स फ्रंटियर्स एक अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र चिकित्सा मानवीय संगठन है। ये संघर्ष, महामारी, आपदाओं या स्वास्थ्य सेवाओं के वंचन से प्रभावित लोगों को चिकित्सा सहायता प्रदान करता है। इसकी स्थापना वर्ष 1971 में पेरिस में हुई थी। इसे अलग अलग महाद्वीपों पर मानवीय कार्य करने के लिए वर्ष 1999 में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नागालैंड कोहिमा द्वितीय विश्व युद्ध कब्रिस्तान। भारत की राष्ट्रपति ने नागालैंड के कोहिमा द्वितीय विश्व युद्ध कब्रिस्तान का दौरा किया है। इस स्थल का रखरखाव कॉमनवेल्थ वॉर ग्रेव्स कमीशन करता है। कॉमनवेल्थ वॉर ग्रेव कमीशन छह सदस्यीय देशों का एक अंतर सरकारी संगठन है। इसमें United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand, Bharat और दक्षिण अफ्रीका शामिल हैं। सीडब्ल्यूजीसी ये सुनिश्चित करता है कि युद्ध में शहीद हुए पुरुषों और महिलाओं को कभी भी भुलाया नहीं जाएगा। ये गैरिसन हिल के युद्ध के मैदान पर स्थित है। इस कब्रिस्तान में लगभग 1420 कब्रें हैं। इनमें से ज्यादातर कब्र उन राष्ट्रमंडल सैनिकों की हैं जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अपने प्राणों की आहुति दी थी।
लंबाडी नृत्य। रायपुर में आयोजित राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव में लोक कलाकारों ने लंबाडी नृत्य प्रस्तुत किया। लंबाडी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का एक प्राचीन लोक नृत्य है। इस नृत्य को लंबाडी या बंजारा या सिंगाली कही जाने वाली अर्ध घुमंतु जनजातियां करती हैं। इस नृत्य को मुख्य रूप से महिलाएं करती हैं। इसमें अच्छी फसल के लिए भगवान से आशीर्वाद लेने के लिए नृत्य किया जाता है। नृत्य में कृषि संबंधी विषय शामिल होते हैं। वांगला नृत्य और उत्सव। वांगला महोत्सव को सौ ढोलकों वाले उत्सव के रूप में भी जाना जाता है। ये मेघालय के गारो क्षेत्र का सबसे लोकप्रिय त्योहार है। ये एक फसल उत्सव है जिसका आयोजन उर्वरता के प्रतीक सूर्य देवता सालजोंग के सम्मान में किया जाता है। ये उत्सव परिश्रम की अवधि के अंत का प्रतीक है, जो खेतों में उच्च उत्पादन को सुनिश्चित करती है। इसके अंतर्गत बुडुसाला यानी रस्साकशी, रोंग डिया यानी कि पत्थर उठाने जैसे देशी खेल प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती हैं। वांगला नृत्य में पुरुष हॉर्न और लोक ढोलक बजाते हैं। महिलाएं मिसी सालजोंग के सम्मान में नोकमा के चारों ओर संरचनाएं बनाती हैं। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपनों का और अपना विशेष ध्यान रखें। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम आपसे इजाजत लेती है। नमस्कार, थैंक यू फॉर लिसनिंग.